हेलो फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं कि कोयला नाम का एक ऐसा प्राणी भी होता है जो बहुत ही खूबसूरत होता है, जो केवल ऑस्ट्रेलिया में ही पाया जाता है। ये बहुत ही खूबसूरत और प्यारे जानवर होते हैं। यह जीव दिखने में पांडा और भालू की तरह होते हैं, लेकिन प्रा, प्राणी का भालू से कोई संबंध नहीं होता है। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व हिस्से में मौजूद यूकिलिस्टा से जंगलों में कोयला मिलता है। इस प्राणी के करीब दो करोड़ साल पहले के जीवाश्म मिले हैं। कोयला एक शाकाहारी जंगली प्राणी है। कोयले का एक दिन में करीब एक केजी तक यूकिलिस्टा के पत्ते खा लेता है, जिसे hindi में नीलगिरी के पत्ते भी कहा जाता है। यूकिलिस्टा के पत्ते इतने मुख्य रूप से एक मात्रा में भोजन है तथा यूकिलिस्टा के ही पत्ते खाते हैं। और आपको यह जानकर बहुत ही आश्चर्य होगा कि कोयला प्राणी बहुत बहुत कम पानी पीता है मतलब पानी पीता ही नहीं है, ना ही इसे प्यास लगती है, क्योंकि इसे के शरीर में पानी की पूर्ति वह पत्तियों की नमी से करता है, इसलिए इस प्राणी को नो ड्रिंकर भी कहा जाता है। अतः इनके, इनको दुश्मनों का कोई भय नहीं होता है, लेकिन कभी-कभी कोयला को छोटे बच्चे को और छोटे आकार की मादा को सांप और बड़े पक्षी द्वारा खा लिया जाता है, लेकिन इनका बहुत ही कम ही शिकार होता है। कोयला केवल एक ही वृक्ष की पत्तियाँ का भोजन करता है, जिसे यूकिलिस्टा की पत्तियाँ कहते हैं। यह बहुत ही जहरीली पत्तियाँ होती है जिसके कोई और जानवर नहीं खा सकता है, लेकिन कोयला के पाचन तंत्र में सुकुम नामक एक अंग होता है। यह अंग पत्तियों को तेजी से तोड़ने और पचाने का काम करता है, लेकिन इनमें आश्चर्य की बात यह है कि पाचन तंत्र क्रिया बहुत ही कमज़ोर होती है, जिससे इन्हें खाने को पचाने के पूरा दिन लग जाता है और इसके पाचन की क्रिया में कुछ ऐसे बैक्टीरियाज बनते हैं जो पत्तियों के जहर को ख़त्म कर देते हैं। यही कारण है कि यूकिलिस्टा की पत्तियाँ इतनी जहरीली होते हुए पर भी कोयला को कोई नुकसान नहीं करती हैं। कोयला का निवास स्थान वृक्ष होता है। ये जानवर पूरी दुनिया के केवल ऑस्ट्रेलिया में ही पाया जाता है और इनका निवास स्थान यूकिलिस्टा के वृक्ष ही होते हैं, क्योंकि इनके भोजन की पूर्ति इन्हें पेड़ों से ही होती है तथा इनके शरीर का आकार 60 सेंटीमीटर से आठ पचासी सेंटीमीटर तक होता है। कोयला का वजन 14 केजी तक हो सकता है। कोयला के शरीर पर भूरे रंग के बाल और फर होते हैं। इस प्राणी की नाक लंबी होती है जो गुलाबी और काले रंग की होती है। शरीर की तुलना में दिमाग बहुत छोटा होता है। जानवरों को इस तरह का शरीर और दिमाग का अनुपात बहुत ही कम ही देखने को मिलता है। कोयला के पैरों के पंजे बहुत ही मजबूत होते हैं, जिसके कारण ये कोयला पेड़ों पर आसानी से चढ़ जाते हैं तथा डालियों पर इतनी पकड़ मजबूत होती है। इनके फिंग फुट फ्रिंग मनुष्य की तरह ही होते हैं तथा कोयला जानवर के बच्चों को जॉय कहा जाता है। जन्म के समय बच्चे अंधा और बहरे होते हैं। जॉय के सूंघने का और स्पर्श की शक्ति अधिक होती है। मादा कोयला के शरीर पर एक थैली होती है जो कि ठीक कंगारू की तरह होती है। मादा कोयला अपने बच्चों को जॉय को इस थैली में पालती है और जॉय जन्म के समय केवल दो सेंटीमीटर का होता है। अतः इस बच्चे का वज़न भी केवल आधा ग्राम ही होता है। और आश्चर्य की बात है कि कोयले की थैली में बच्चा जॉय करीब छः महीने तक रहता है और माँ थैली में ही बच्चे को पोषण या दूध देती है। अतः तब बा, बाकी के छः महीने जॉय अपनी माँ की पीठ पर रहता है। अतः इस तरीके से मादा कोयला अपने बच्चों को पालती है। और सबसे अचंभा की बात तो यह है कि कोयला एक दिन में अठारह घंटे तक सोता ही रहता है और तो और वह यह पेड़ की डालियों पे ही सोता है। और इससे यह तो पता चलता है कि कोयला एक आलसी प्राणी है। अतः कोयला इतनी देर तक इसलिए सोता है क्योंकि इसके पाचन तंत्र बहुत ही कमज़ोर होता है, जिससे भोजन पचने में बहुत समय लग जाता है। और तो और यह एक रात्रिचर प्राणी होता है जो रात में ही भोजन की तलाश में तलाश करता है और यूकेलिप्टस के पत्तों पर एक डाली से दूसरी डाली पर जाता है। तथा सबसे मज़े की बात तो यह है कि यह यूकेलिप्टस की पत्तियों की पसंद ही करता है और चुनी हुई पत्तियों को ही खाता है और सबसे अच्छी पत्तियों को खाता है। जंगल में यूकेलिप्टस की करीब 700 से ज़्यादा प्रजातियाँ पाई जाती है, लेकिन कोयला केवल 30 से 50 के करीबी प्रजातियों के पत्ते खाना पसंद करते हैं। तो कोयला एक सामाजिक प्राणी नहीं है, वह दिन भर में केवल 18 से 15 मिनट ही सामाजिक प्रक्रिया करता है और ऑस्ट्रेलिया कानून के अनुसार इस जानवर को पालतू बनाकर नहीं रखा जा सकता है। कोयला जीव औसतन जीवन काल चौदह वर्ष का होता है और ये रात में अठारह घंटे तक सिर्फ़ सोते ही रहते हैं। अगर आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपको किसी और टॉपिक में हमारे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। जय।